Good morning everyone. How are you all? I hope you all are fine and also paying attention toward your studies. Today we'll do chapter number 15 from market to home. ठीक है, आज हम क्या करेंगे बेटा? चैप्टर 15 और चैप्टर का नाम है फ्रॉम मार्केट टू होम, बाजार से घर तक। Let's start. Day at night. My name is Vaishali. जो गर्ल बेटा आपको दिख रही है पिक्चर में, इसका नाम क्या है? Vaishali. My father is a vegetable seller. उसके पापा कौन है? वेजिटेबल सेलर, मतलब सब्जी बेचते हैं। My whole family, अम्मा, भैया, Chhotu and I help him with his work. उसकी पूरी फैमिली, अम्मा यानी मम्मी, भैया, छोटू एंड I, आई यानी वो खुद, help him at with his work. उसके पापा की हेल्प करते हैं उनके काम में। Can you guess at what time we begin our work? क्या आप सोच सकते हो कि हम कितने बजे अपना काम शुरू करते हैं? At three o'clock in the morning. Morning में थ्री ओ क्लॉक, उस टाइम तो रात ही होती है, लेकिन बारह बजे के बाद नया दिन लग जाता है, इसलिए थ्री ओ क्लॉक इन मॉर्निंग लिखा है। When most people are fast asleep we start our work. ज़्यादातर लोग जब अपने घरों में गहरी नींद में सो रहे होते हैं, तब वैशाली के घर में सभी मेंबर्स मिलके अपना काम शुरू कर देते हैं। क्यों शुरू कर देते हैं? क्योंकि उसके पापा क्या हैं? वेजिटेबल सेलर, यानी सब्जी बेचते हैं। देखो बेटा, पिक्चर में भी दिख रहा होगा, सबके हाथ में सब्जी है और हर कोई अपना अपना काम अच्छे से कर रहा है। Our day's work begins when Babuji, Amma, Bhaiya and I take out the previous day's vegetables from the guni bags and basket. उनका दिन का काम शुरू कब होता है? जब सब फैमिली मेंबर्स मिलके पहले वाले दिन की सब्जी बैग्स यानी बोरे जो होते हैं उसमें से और बास्केट्स में से निकाल देते हैं। This is to prepare for bringing the fresh vegetables from the mandi. Sometimes Chhotu also helps us. अब ये क्यों, क्यों वो करते हैं ऐसा? क्योंकि उनके पापा को मंडी जाना होता है, जहाँ होलसेल में सब्जियाँ मिलती हैं वहाँ से सब्जी लेने के लिए, तो वो पहले वाली सब्जी बास्केट में से खाली करनी होती है। और कभी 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 ये काम में उनकी मदद छोटू भी करता है। देखो बेटा, ये जो पिक्चर में दिख रहा है ना छोटा सा बॉय, वो। Next paragraph, as we finish doing this and are having some tea, we hear the horn of the tempo. अब जैसे ही वो काम ये फिनिश कर देते हैं और एक एक कप चाय पी लेते हैं, तब उन्हें किसकी आवाज़ सुनाई देती है? टेम्पो के हॉर्न की। It is time for बाबूजी, भैया, चाचू यानी uncle and some others for our street, from our street to leave for the mandi. अब ये टेम्पो का हॉर्न जो है ये एक टाइम है यानी सिग्नल है कि चलो भैया बाहर टेम्पो आ गया है, टेम्पो में बैठो और मंडी जाओ। क्या करने के लिए? सब्जी लेने के लिए। Now turn the page.
Does anyone in your house have to get up very early? क्या आपके घर में कोई सुबह जल्दी उठता है? What time does he or she get up? कौन से टाइम पे उठते हैं? Why do they need to get up? वो क्यों इतनी जल्दी उठते हैं? तो यस, इट्स ऑब्वियस, सबके घर पे कौन जल्दी उठता है? Mummy. Yes, my mother gets up early in the morning. Mummy जल्दी उठती हैं। She prepares breakfast for us. वो हमारे लिए नाश्ता बनाती हैं और हमें रेडी करती हैं ताकि हम स्कूल में जा सकें। Next, preparing for the day, पूरे दिन के लिए तैयारी करनी। While Babuji is away, Amma, Chhotu and I put the previous day's vegetables on gunny bags and sprinkle some water on them. जब तक बाबूजी मंडी में गए हुए होते हैं तब तक सब जने मिलके क्या करते हैं, क्या करते हैं बेटा? वेजिटेबल्स को गुनी बैग्स में रख देते हैं, देखो, और उनके ऊपर क्या कर देते हैं? पानी छिड़क देते हैं। स्प्रिंकल करना यानी पानी छिड़कना। By 6:30 a.m. Bapuji is back from the mandi with baskets and sacks full of fresh vegetables. Sacks यानी बोरे, ठीक है। साढ़े छः बजे तक बाबूजी वापस आ जाते हैं, भरी हुई बास्केट्स और बोरों में वो ताज़ी सब्जियां लेके आते हैं। At that time our house looks more like a small vegetable market. और उस टाइम पूरा घर कैसे लगने लगता है? एक छोटा सा वेजिटेबल मार्केट जैसा। There are brinjals, कौन से कौन से वेजिटेबल्स होते हैं? ब्रिंजल यानी बैंगन, पोटैटो यानी आलू, टोमेटो यानी टमाटर, ओकरा यानी भिंडी, पम्पकिन यानी कद्दू, गार्ड्स यानी लौकी, दूधी जिसे बोलते हैं, चिलीज यानी मिर्चियाँ, and many other vegetables all around. और, और भी बहुत सारी सब्जियां होती हैं। Everybody helps in sorting the vegetables. हर कोई सब्जियों को अलग-अलग करके रखने में हेल्प करता है। The vegetables which are not fully ripe and ready to sell are kept aside. जो वेजिटेबल्स अच्छे से पकी नहीं हुई है या बहुत ज़्यादा हैं तो पक जाती हैं, उनको क्या करते हैं? साइड में रख दे, रख दिया जाता है। We have to sort the vegetables fast so as to reach the bazaar as early as possible. और फटाफट हमें सब्जियां अलग करके रखनी होती हैं, तैयार करके रखनी होती हैं बास्केट में, क्यों? ताकि फटाफट बाजार में जाके उन्हें सेल किया जा सके। Now next page. By 7 o'clock Babuji arranges all the vegetables on the hand cart and leaves for the bazaar. अब सेवन ओ क्लॉक तक क्या करते हैं वो हैंड कार्ट यानी रेकड़ी, देखो बेटा आपको पिक्चर में दिख रही होगी, इसके ऊपर सारी वेजिटेबल्स अरेंज कर लेते हैं अच्छे से और बाजार जाने के लिए तैयार हो जाते हैं। He says that if he is late then his regular buyers may buy their vegetables from someone else. वो ऐसा सेवन ओ क्लॉक तक क्यों निकल जाते हैं? क्योंकि वो कहते हैं अगर वो लेट हो गए तो उनके जो रेगुलर यानी जो रोज़ उनसे सब्जी खरीदते हैं वो किसी और से सब्जी खरीद लेंगे। As soon as Babuji leaves I quickly get ready as I have to reach school by seven thirty A M. अब जैसे ही बाबूजी यानी उसके पापा निकलते हैं सब्जी सेल करने के लिए, वो तुरंत स्कूल के लिए वैशाली रेडी हो जाती है, क्योंकि उसको स्कूल कितने बजे तक पहुंचना होता है? सेवन थर्टी तक। अब इन द बाजार, बाजार में क्या है? Chhotu attend school in the afternoon. अब छोटू जो है उसका स्कूल दोपहर का है। He rest for a while and goes to the bazaar later with food for Babuji and भैया। वो थोड़ी देर के लिए आराम कर लेता है क्योंकि सुबह थ्री ओ क्लॉक से यानी बहुत जल्दी से उठा हुआ होता है, और फिर उसके बाद जब उसका स्कूल दोपहर का है तो आराम करने के बाद वो बापूजी यानी पापा और भैया के लिए खाना लेके जाता है। He stays with them at the vegetable cart until it is time for him to go to the school. और वो रुक भी जाता है बाबूजी के साथ रेकड़ी पे जब तक उसका टाइम हो जाता है स्कूल जाने के लिए। Sometimes he goes back after school to help बाबूजी। कभी-कभी वो क्या करता है, स्कूल के बाद भी बाबूजी के पास जाता है ताकि वो उनकी हेल्प कर सके। Babuji tries to see that the previous day vegetables are sold first. बाबूजी का यही मेन ट्राई यानी मेन उनका यही रहता है कि वो जो पहले की सब्जी जैसे पहले दिन की बच गई हैं तो वो उनको पहले अच्छे से सेल कर सकें और बाद में फ्रेश वेजिटेबल्स जो लेके आए हैं वो सेल करें।